Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे स्पारफ्लॉक्सासिन मेडिसिन के बारे में। तो हम सीखेंगे ये मेडिसिन के बेसिक USE के बारे में, साथ ही जानेंगे उसके DOSE के बारे में, किस तरह से मेडिकेशन काम करती है, और सीखेंगे उसके वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशन और समझेंगे कि किस तरह से ये मेडिकेशन अलग-अलग BACTERIAL INFECTIONS को ट्रीट करने के लिए USE की जाती है। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। सीखिए अलग-अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, कौन सी दवाइयाँ USE होती है, उनके dose, side effect, warning and contraindications को एक साल तक, वो भी अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर 9016312020 नंबर पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। अब आप सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारा सेकंड चैनल जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन, जहां पे आप अलग-अलग हॉलीवुड की मूवीज़ को अच्छे से देख पाएंगे, वो भी, अ, हिंदी में अच्छी पिक्चर क्वालिटी के साथ। तो अभी सब्सक्राइब करें हमारा सेकंड चैनल जिसका नाम है Hollywood to Hindi explain, link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब समझते हैं स्पारफ्लॉक्सासिन मेडिसिन के बारे में। तो ये ऐसा क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम एंटीबायोटिक्स कहते हैं, और एंटीबायोटिक्स के अंदर भी ये जो फ्लोरोक्विनोलोन्स क्लास के जो एंटीबायोटिक होते हैं, ये क्लास का मेडिकेशन है ये स्पारफ्लॉक्सासिन की। जैसे आपने सिप्रोफ्लॉक्सासिन सीखा था, नॉरफ्लॉक्सासिन सीखा था, लीवोफ्लॉक्सासिन सीखा था, ओफ्लॉक्सासिन सीखा था, तो उसी तरह से स्पारफ्लॉक्सासिन भी वही कैटेगरी की मेडिकेशन है कि जो अलग-अलग बैक्टीरिया के कारण होने वाले इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए USE की जाती है। और उसकी स्ट्रेंथ की हम बात करें तो एक स्ट्रेंथ उसकी अवेलेबल है वो है 100 मिलीग्राम वाला, और दूसरा स्ट्रेंथ अवेलेबल है वो है 200 मिलीग्राम के उसके टैबलेट्स जो है वो मार्केट में अवेलेबल है। आगे समझते हैं ये मेडिकेशंस के बेसिक USE के बारे में कि कौन से अलग-अलग मेडिकल कंडीशंस को ठीक करने के लिए SPARFLOXACIN use किया जाता है। तो सबसे पहले जो बैक्टीरिया के कारण जो हमारे लंग्स के अंदर इन्फेक्शन होता है, हमारे फेफड़ों के अंदर जो इन्फेक्शन होता है, उसको ठीक करता है स्पारफ्लॉक्सासिन। सेकंड, जो लंबे समय तक जो आपको ब्रीथिंग प्रॉब्लम होती है कि इन्फेक्शन के कारण आपको सांस लेने में प्रॉब्लम हो रहा है, कि यहाँ पे आप देखो कि आपके जो लंग्स है वो समझो कि इन्फेक्टेड हुए हैं और वो इन्फेक्टेड लंग्स के कारण आपको ब्रीथिंग करने में प्रॉब्लम हो रहा है, तो उसके इलाज में भी स्पारफ्लॉक्सासिन मेडिसिन प्रिस्क्राइब की जाती है। तीसरा, लंग्स रिलेटेड ही हम बात करें तो जो न्यूमोनिया की जो कंडीशन प्रोड्यूस होती है उसके इलाज में भी ये मेडिकेशन USE किया जाता है। चौथा हम देखें तो जो साइनसिस की जो कंडीशन की जो स्पेशली हमारा अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक का इन्फेक्शन जो हम कहते हैं, तो जितने भी आरटीआईज जो हम कहते हैं कि रेस्पिरेटरी ट्रैक के जो इन्फेक्शन से उसमें ये मेडिकेशंस काफ़ी इफ़ेक्टिव साबित होती है। फिर जो UTI जो हम कहते हैं कि यूरिनरी ट्रैक का जो इन्फेक्शन होता है कि जिसमें समझे कि आपको ब्लेडर के अंदर कोई इन्फेक्शन है बैक्टीरिया के कारण, किडनी के अंदर है या फिर यूरेटर के अंदर या फिर आपके यूरिनरी ट्रैक के अंदर किसी भी जगह पे सूजन है, बैक्टीरिया के कारण इन्फेक्शन हुआ है, तो उसके इलाज में भी और स्पारफ्लॉक्सासिन प्रिस्क्राइब की जाती है। फिर प्रोस्टेट ग्लैंड का जब जो कि इन्फेक्शन हुआ है बैक्टीरिया के कारण, तो वो कंडीशन को भी ट्रीट करेगा स्पारफ्लॉक्सासिन। और जो स्किन के अंदर BACTERIAL INFECTION जो कई बार होता है और मसल्स के अंदर जो बैक्टीरिया के कारण जो इन्फेक्शंस होते हैं या फिर आपकी स्किन डैमेज होती है BACTERIAL INFECTIONS के कारण, तो उसमें भी ये मेडिकेशन जो है वो यूज़फुल साबित होता है। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि जो इन्फेक्शन आपके यूरिनरी ट्रैक के अंदर जो स्पेशली फैलता है तो वो क्या करता है कि आपका जो यूरेटर का भाग है या फिर आपका ब्लेडर है, यूरेथ्रा है या फिर आपकी किडनी से, तो वहाँ पे इन्फ्लेमेशन मतलब कि सूजन हो सकती है और आगे जाके बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन रिलेटेड, या फिर आपके लंग्स मतलब कि आपके फेफड़ों के अंदर इन्फेक्शन हुआ है कि यहाँ पे जो आप देख सकते हैं नॉर्मल एल्वियोली है, उसके कंपेयर में न्यूमोनिया के अंदर जो कंडीशन होती है, ऐसे कंडीशन के कारण आपको ब्रीथिंग प्रॉब्लम होती है, वहाँ पे कफ जमा होता है और बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शंस रिलेटेड। तो स्पारफ्लॉक्सासिन use स्पेशली हम देखें तो दो तरह की कंडीशन, एक तो UTI और दूसरा आरटीआई, दोनों में बहुत ही इफ़ेक्टिव साबित होता है। अब उसके DOSE की हम बात करें तो जो एडल्ट के लिए जो DOSE होता है कि जब आप ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं तो स्टार्टिंग में जब ट्रीटमेंट का पहला दिन होता है तो पहले दिन पे पेशेंट 400 मिलीग्राम जितना DOSE जो है वो रिसीव करता है। तो वो आ, मतलब कि समझे कि 100 मिलीग्राम के टैबलेट से आप ये DOSE दे रहे हैं तो आ, ये पेशेंट जो है वो दिन में चार बार ले सकता है कि जिससे डे वन को 400 मिलीग्राम जितना जो DOSE है वो उसको मिल सके। या फिर 200 मिलीग्राम से आप ले रहे हैं तो इस तरह से 101 के दिन में दो बार ले ले पेशेंट तो भी 400 मिलीग्राम जो है वो उसको डिलीवर हो सकता है। तो डिपेंड करता है कि आप किस तरह से उसका जो है वो डिवाइडेड DOSE तैयार करते हैं। अब ये हो गया पहले दिन का DOSE. अब बात करते हैं कि पहले दिन के बाद दूसरे नाइन नौ दिनों तक किस तरह से आपको उसको DOSE देना है। तो 200 मिलीग्राम वन से डे, उसके बाद कि बाकी के जो नौ दिन है कि टोटल समझो कि दस दिन का ट्रीटमेंट है तो डे वन का समझ लो इस तरह से है। डे वन आप देते हैं चार सौ एम जी पर डे। और उसके बाद डे टू से लेकर डे टेन तक 200 मिलीग्राम पर डे। इस तरह से नौ दिन तक ट्रीटमेंट चलेगी और 200 सौ एम जी पर डे से। और जो दसवां दिन मतलब कि जो आपका फर्स्ट डे था उस दिन आप 400 मिलीग्राम, इस तरह से टोटल 10 दिन तक पेशेंट का जो है वो और ट्रीटमेंट जो है वो चलता है। अब बात करें कि 200 सौ एम जी का जो टैबलेट है वो वन से डे भी ले सकता है या फिर हंड्रेड मिलीग्राम का जो ये टैबलेट है वो दिन में दो बार भी ले सकते हैं, जिससे आप उसको डिवाइडेड DOSE के अंदर जो है वो मेडिकेशन जो है वो दे सकें। अब बात करते हैं उसके वर्किंग की कि तो किस तरह से स्पारफ्लॉक्सासिन काम करता है। तो स्पारफ्लॉक्सासिन का जो काम है वो है बैक्टीरिसीडल। सीडल मतलब कि वो किल करता है बैक्टीरियाज को, उनकी डेथ होती है अगर ये मेडिकेशन आप लेते हैं तो। तो वो किस तरह से होता है वो मैं आपको अब समझाता हूँ। तो किसी भी बैक्टीरिया को अपनी ग्रोथ करने के लिए अपना डीएनए जो है वो रेप्लिकेट करना होता है, मतलब कि डीएनए की कॉपी बनाता है कि उसके पास रहा जो एक ये जो जेनेटिक मटेरियल है उसकी मल्टीपल कॉपीज़ तैयार करता है और उसके लिए ज़रूरत पड़ते हैं कुछ एंजाइम्स की, जिसका नाम है ये डीएनए गायरेज एंजाइम या फिर और टोपोआइसोमरेज फॉर एंजाइम, कि जिसकी मदद से वो मल्टीपल कॉपीज़ तैयार करता है अपने डीएनए की और वो अपनी ग्रोथ करता है। बट आपका ये जो मेडिकेशन स्पारफ्लॉक्सासिन वो क्या करता है कि ये दोनों जो एंजाइम है उसकी इफेक्ट को कम्प्लीटली क्या कर देता है, ब्लॉक कर देता है। अगर ये दो एंजाइम नहीं होंगे तो आगे जाके ये जो डीएनए का जो रेप्लिकेशन होता है उसका ट्रांसक्रिप्शन होता है वो प्रोसेस जो है वो कम्प्लीटली बंद हो जाती है, जिससे आगे जाके बैक्टीरिया अपनी ग्रोथ नहीं कर पाता और उनकी जो है वो डेथ हो जाती है, वो किल हो जाते हैं, जिस कारण स्पारफ्लॉक्सासिन जो है वो बैक्टीरिसीडल के तौर पे काम करता है। अब समझते हैं ये मेडिकेशंस के कुछ साइड इफ़ेक्ट्स। तो सबसे पहले डिजीनेस, कि ये मेडिकेशंस लेने के बाद आपको ऐसा फील होता है कि आपको जो है वो काम करने का मतलब कि ऐसा मन नहीं होता, आपको नींद आती रहे, ऐसा आप फील करते हैं। डिजीनेस जैसा जो आप फील करते हैं कि यहाँ पे ये जो आप कार्टून देख रहे हैं इस तरह से कंडीशन जो है वो प्रोड्यूस होती है, मतलब कि आपको जो है वो नींद आती रहती है, ऐसा आप ज़्यादा फील करते हैं। सेकंड, कुछ केसेस के अंदर स्टमक पेन, कि आपका जो पेट है वहाँ पे आपको ऐसा फील हो कि आपको दर्द जैसा हो रहा है, पेन हो सकती है वहाँ पे पेट में। तीसरा नोजिया वॉमिटिंग, कि आपको जी घबराएगा और फिर उसके बाद उल्टी हो सकती है।
माउथ में हम बात करें तो उसके कारण आप कोई बार ऐसा फील करें कि बिटर टेस्ट, कि ओरल कैविटी के अंदर आप कड़वास महसूस करें, आपके मुंह में आपको कड़वास लग रही है, ऐसा आप फील कर सकते हैं। इनडाइजेशन मतलब कि अपाचन की कंडीशन आप फील कर सकते हैं, और डायरिया हो जाते हैं कुछ लोगों को, या फिर आपके जो हार्ट बीट्स है वो इरेगुलर जो है वो हो सकते हैं, ऐसे कुछ साइड इफ़ेक्ट और डेवलप होती है। फिर दूसरे कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हम देखें स्पेशली स्किन के रिलेटेड, तो कुछ लोगों को ये मेडिकेशंस लेने के बाद अपनी स्किन के ऊपर ब्लिस्टर्स डेवलप हो जाते हैं। कि यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि इस तरह से ऐसे ब्लिस्टर्स जो है वो डेवलप होते हैं आपकी स्किन के ऊपर, या फिर इस और वहाँ पे आपको ईचिंग हो सकती है कि समझो कि इस तरह से भी समझो कि रैशेस बने हैं तो वहाँ पे फिर आपको जो वो ईचिंग होगी, खुजली वगैरह होगी। तीसरी कंडीशन कि ये जो स्किन जो आप देख रहे हैं कि वहाँ पे आपको रेडनेस देखने को मिल रही है, तो ऐसा कुछ लोग जो है वो फील करते हैं। चौथा हम देखें तो सेंसेशन ऑफ स्किन बर्निंग, कि कई बार आपको ऐसा फील हो गया कि आपकी स्किन के ऊपर जो है वो आपको बर्निंग सेंसेशन हो रहा है, जलन जैसा हो रहा है, या फिर स्किन के ऊपर रैशेस बन रहे हैं, या फिर वहाँ पे इस तरह से आपको जो है वो सूजन देखने को मिल रही है। तो अगर कुछ ऐसे साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा सीवियर हो रहे हैं तो तुरंत ये मेडिकेशन को लेना जो है वो बंद कर देनी चाहिए, because और ये कई बार ऐसा होता है कि अगर आपको ये मेडिकेशन की एलर्जी है तो एलर्जी के कारण कई बार ऐसा होता है एलर्जिक रिएक्शंस डेवलप होना शुरू होते हैं, तो तुरंत उसको लेना जो है वो बंद कर देना चाहिए। तो नेक्स्ट टॉपिक जो है वो हमारा, जैसे हमने देखे कि जो उसके माइनर साइड इफ़ेक्ट ये देखे, उसी तरह से अगर कुछ ऐसे मेजर साइड इफ़ेक्ट होते तो तुरंत इसको लेना बंद कर देना चाहिए। अब बात करते हैं उसके वार्निंग्स की। तो अगर उसके कारण आपको एलर्जी होती है तो ये मेडिकेशन को लेना बंद कर दीजिए। सेकंड, आपकी स्किन के ऊपर ब्लिस्टर्स बनना शुरू हो रहे हैं, जैसे अभी हमने उसके कुछ कॉम्प्लिकेटेड साइड इफ़ेक्ट्स देखे कि स्किन के ऊपर ब्लिस्टरिंग हो रही थी, रैशेस हो रही थी, स्किन लाल हो रही थी, वहाँ पे सूजन हो रही थी, खुजली हो रही थी, तुरंत ये मेडिकेशन लेना बंद कर दे। तीसरा, आपके बॉडी के ऊपर सूजन हो रही है, जैसे कि आँखों में सूजन हो रही है, आँखों के ऊपर सूजन हो रही है, फेस पे सूजन देखने को मिल रही है, आपके माउथ या फिर आपके लिप्स, आपकी जीभ, आपके गले में सूजन देखने को मिल रही है, आपके हाथ है, आपके पैर है, आपके एंकल का भाग है या फिर आपके लोअर लेग्स, सभी पे समझो कि सूजन देखने को मिल रही है, तो तुरंत ये मेडिकेशन लेना बंद कर दे। और चौथी कंडीशन देखें तो अगर ये मेडिकेशन लेने के बाद आपको चक्कर आ जाते हैं और आप गिर जाते हैं या फिर और लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस की कंडीशन प्रोड्यूस होती है तो तुरंत ये मेडिकेशन लेना बंद कर दे। या फिर चेस्ट पेन जैसा आप फील करते हैं, और पेट में दर्द जैसा महसूस कर सकते हैं, या फिर सडन बैक पेन होता है तो भी उसको नहीं लेनी चाहिए। और तुरंत आपके फार्मासिस्ट या फिर डॉक्टर को बताना चाहिए कि अगर ये मेडिकेशन लेने के बाद कुछ भी ऐसे इश्यूज आपको हो रहे हैं।
अब बात करते हैं कॉन्ट्राइंडिकेशंस के कि किन लोगों को स्पारफ्लॉक्सासिन नहीं लेनी है। तो अगर आप प्रेग्नेंट है या फिर आप ब्रेस्ट फीडिंग पीरियड में हैं तो स्पारफ्लॉक्सासिन को USE ना करें। फिर आपको डायरिया हुए हैं बट डायरिया होने का रीज़न है क्लोस्ट्रीडियम और डिफिसिल बैक्टीरिया, तो भी आप ये मेडिकेशन को USE ना करें। फिर आपके डायबिटीज़ के आप पेशेंट है और आपका ब्लड शुगर लो रहता है तो भी स्पारफ्लॉक्सासिन को USE नहीं करनी चाहिए। फिर जी सिक्स पी डी की डेफिशिएंसी है आपके बॉडी के अंदर की, जिसको ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेस डेफिशिएंसी कहा जाता है। आपके बॉडी के अंदर मैग्नीशियम के अमाउंट कम है आपके ब्लड के अंदर, या फिर पोटेशियम के मात्रा शरीर में कम है, या फिर आपको सीजर्स आते हैं बॉडी के अंदर तो भी मैं या फिर लो सीजर थ्रेशोल्ड है, मायस्थेनिया ग्रेविस के आप पेशेंट है तो भी और स्पारफ्लॉक्सासिन को USE ना करें। तो हमारा सेकंड चैनल की जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्शन, जिसको जरूर से सब्सक्राइब करें और वहाँ पे देखें अलग अलग हॉलीवुड की मूवीज़ को हिंदी में अच्छी पिक्चर क्वालिटी के साथ, और मेडिसिन कोर्स के अंदर सीखे दवाई के बेसिक USE के बारे में, dose, side effect, warning and contraindications को एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS की ऐप ऊपर। तो अभी डाउनलोड करें आप PHARMAROCKS और वहाँ पे एक्सेस करिए अलग अलग कोर्सेज को, वो भी काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में। तो एंड्रॉयड यूज़र और डाउनलोड कर सकते हैं Android app, iPhone user app store से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है nine zero one six three one two zero two zero. So good luck and all the best.